चलिए सर स्टार्ट करें। देखा जाए तो एक बहुत ही आसान चैप्टर है ये, branch account, ठीक है ना। अब यहाँ पे दो शब्द होते हैं, एक होता है ब्रांच। अगर मैं ब्रांच की बात करूँ तो ब्रांच होता क्या है ये सब आपको पता है। नॉर्मली इसको ज्यादा डेफिनेशन में हमें टाइम तो खराब करना नहीं है कि सर ब्रांच क्या है। आपने कोई भी एक अपना ऑफिस खोला, ठीक है, उस ऑफिस का जब आपको एक्सपेंशन करना है, जब आपको एक्सपेंशन करना है तो उसके लिए आप एक न्यू लोकेशन पे एक नई दुकान खोल लोगे, तो एक आपकी ओल्ड वाली तो दुकान होगी ही होगी, ओल्ड जो आपकी दुकान होगी वो तो है ही है। आपने अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्या किया, एक आपने नई और दुकान खोल ली, न्यू शॉप खोल लिया आपने, ठीक है। तो जो ओल्ड वाली दुकान है और न्यू वाली दुकान है, तो न्यू वाली दुकान किसके अंदर आ जाएगी, हमारी क्या है, ब्रांच है, सिंपल सी बात है। और जो पुरानी वाली दुकान है जहाँ से हम अपने बिजनेस की ओरिजिन यानी जहाँ से बिजनेस स्टार्ट करते हैं, उसको हम पता है क्या बोलते हैं, हेड ऑफिस, ठीक है ना। उसको क्या बोलते हैं हम, हेड ऑफिस का मतलब होता है जहाँ पे सारे फैसले लिए जाते हैं, जहाँ से सब कुछ चलता है। सिंपल सी बात करें हम, एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे नियर बाय एक दुकान है, जैसे कि मैं बात करूँ बीटीडब्ल्यू, आप सभी ने इसका नाम सुना होगा, बिट्टू टिक्की वाला। इसने अपना स्टार्ट जो किया था वो यहीं रानी बाग से किया था, है ना। रानी बाग से उसने अपना दुकान स्टार्ट किया था। नाउ आज के टाइम पे सिर्फ रानी बाग में नहीं है, मैंने जो ऑब्जर्व किया है, जो रियल लाइफ में देखा है, नेताजी सुभाष पैलेस में भी है, मैंने इसको रोहिणी में भी देखा है। जो मैंने दो जगह देखा है, बाकी तो कहते हैं कि और भी मेरी ब्रांचेस हैं, लेकिन मैंने विजुलाइज किया ये दो जगह है। तो ये जो रानी बाग है यहाँ पे सबसे पुराना काम तो यहीं से स्टार्ट किया इन्होंने। तो ये हो गया हमारा हेड ऑफिस, और जो ये दोनों हो गए इसके क्या हो गए, ब्रांचेस। हमें जो अकाउंटिंग सीखनी है वो हेड ऑफिस की नहीं सीखनी, हमें अकाउंटिंग सीखनी है किसकी, ब्रांच का। तो अगर ब्रांच वर्ड को हम देखें तो अगर शब्द आता है सिर्फ ब्रांच, तो सिर्फ ब्रांच के भी टाइप होते हैं। सर अगर वर्ड है सिर्फ ब्रांच तो सर ब्रांच के भी टाइप है। सर कितने टाइप है ब्रांच के? ब्रांच दो तरीके के हो सकते हैं। एक तो हमारे इंडिया में हो सकता है ब्रांच।
और एक कहाँ हो सकता है? इंडिया से बाहर, यानी आउटसाइड इंडिया, है ना। एक इंडिया से बाहर भी हो सकता है। अगर इंडिया से जो बाहर है उसको हम एक स्पेशल नाम दे देते हैं, that is foreign branch. Foreign में हमारा बिजनेस है, बोलते हैं ना कि मेरा बिजनेस अब इंडिया के बाहर कहीं भी हो सकता है, दुबई हो सकता है, यूएसए हो सकता है, तो मेरा फॉरेन में भी, फॉरेन यानी आउट ऑफ इंडिया है, तो वो होता है हमारा फॉरेन ब्रांच। और जो इंडिया के अंदर होता है ना, इसको बोलते हैं इनलैंड ब्रांच। तो अपनी किताब में जो आप देखोगे ना ब्रांच चैप्टर, तो ब्रांच सिर्फ वर्ड नहीं लिखा है। अगर आपके सिलेबस में ब्रांच चैप्टर होता ना तो आपको दोनों ब्रांच पढ़ना पड़ता, फॉरेन भी और इंडियन भी। लेकिन आप देखोगे तो आपको ब्रांच नहीं लिखा है, क्या लिखा हुआ है आपके सिलेबस में जो du का है वो लिखा हुआ है इनलैंड ब्रांच लिखा हुआ है। आप देखोगे तो तो फॉरेन ब्रांच कौन सा है? जो इंडिया के बाहर हमारे बिजनेस चल रहे हैं वो फॉरेन ब्रांच है, और जो इंडिया के अंदर बिजनेस चल रहे हैं वो कौन से ब्रांच है? इंडियन ब्रांच। हमें सेमेस्टर वन में दिल्ली यूनिवर्सिटी के सिलेबस में हमें समझाया जाता है कि आपको फॉरेन ब्रांच अभी पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ कौन सा ब्रांच पढ़ना है सर? इनलैंड ब्रांच पढ़ना है। तो हम इंडियन ब्रांच जितने भी होते हैं उसकी अकाउंटिंग कैसे होता है वो देखेंगे। पहले तो क्लियरिटी होना चाहिए कि हम पढ़ने क्या वाले हैं, ठीक है ना। तो कौन सा ब्रांच पढ़ेंगे हम? इनलैंड। इनलैंड का मतलब इंडिया में जो ब्रांच है उसको पढ़ेंगे। सर अब कुछ ब्रांच के एक्टिविटी की मैं बात करता हूं। ब्रांच दो तरीके से हो सकते हैं। देखिए एग्जाम्पल नंबर वन, जैसे मान लेते हैं मैंने बीटीडब्ल्यू का एग्जाम्पल लिया। फॉर एग्जाम्पल आपका बीटीडब्ल्यू जो इसकी दुकान है ना, मेन जो है हेड ऑफिस, दैट इज जहां से इसने ओरिजिन किया था उसे रानीबाग। मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं कि जहां स्टार्ट होता है ना हमेशा हेड ऑफिस वहीं रखते हैं लोग बाग ज्यादा से ज्यादा। कई बार वो लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इस केस में मान रहा हूं कि कहां पे है, रानीबाग। अब सिर्फ ये रानीबाग में नहीं है, इसके साथ साथ जो बीटीडब्ल्यू है वो अदर जगह भी पहुंच चुका है सर। सर अदर कहां पे? अदर की मैं बात करूं तो फॉर एग्जांपल वो हम नेताजी सुभाष पैलेस मान लेते हैं, एनएसपी, ठीक है ना। कौन से ब्रांच पे आ गए हम? नेताजी सुभाष पैलेस पे। <clears throat> अब आप यहां पे ब्रांच का सबसे मेन जो थिंग होता है ना वो होता है क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट। आप यहां पे अगर बिट्टू टिक्की वाले का अगर मान लेते हैं, यहां पे आप टिक्की खाते हो, तो यहाँ के टिक्की खाने में और यहाँ के टिक्की खाने में टेस्ट का फर्क होगा क्या? बताइए। नहीं होगा टेस्ट का फर्क। कई बार चेक करना जाके आप, बिल्कुल भी फर्क नहीं होगा, क्योंकि जो यहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे जो सामान यूज हो रहा है ना, वो सामान पता है कौन भेजता है? जो इसको हमने क्या नाम दिया बिट्टू टिक्की रानी बाग में जो स्टार्टिंग में था, इसको क्या नाम दे दिया हमने? एचओ बोल देता हूं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, हेड ऑफिस। तो जो सारा सामान है एक टिक्की बनाने के लिए, वो हेड ऑफिस से ही कहां जाएगा सर? उसके ब्रांच में। ये क्या है इसका एक तरीके से ब्रांच है। ये यहां पे भी बी टी डब्ल्यू है, ये क्या है हमारा ब्रांच। तो जितने भी होंगे, जो भी ये यूज करता होगा, सेम मटेरियल वहां भेजा जाएगा। आप किसी भी हल्दीराम के देखोगे बहुत सारे ब्रांच है, आप चाहे किसी चीज का शोरूम देख लो आप, तो उसके भी बहुत सारे ब्रांचेस है। तो हर जगह आपको सेम, और इनफैक्ट आपको उस शोरूम का या उस दुकान का कलर, स्ट्रक्चर, ये सब भी सेम रखते हैं वो। ये सब किस लिए रखते हैं कि लोगों के माइंड में एक ब्रांड इमेज बन जाए कि भाई वो दूर से पता चल जाए कि ये वो है। तो यहाँ पे अब <clears throat> यहाँ पे दो बातें हो सकती है। नंबर वन, नंबर वन ये हो सकता है कि जो हेड ऑफिस बोले कि भाई तुम्हें सारी चीजें तो हम दे रहे हैं, तुम अपनी अकाउंटिंग खुद करो, अकाउंटिंग अपनी खुद करो, हमें मतलब नहीं है, अपनी अकाउंटिंग क्या करो आप, सेल्फ करो, हमें नहीं पता, हमें मतलब ही नहीं है भाई, सेल्फ करो। बस लास्ट में जो भी प्रॉफिट होगा ना, जो भी प्रॉफिट होगा ना लास्ट में, वो प्रॉफिट हमें बता देना। और जब हम अपनी अकाउंटिंग करेंगे खुद, और हम अपनी अकाउंटिंग खुद करेंगे, और जो लास्ट में हमारा प्रॉफिट होगा ना, अकाउंटिंग करेंगे तो लास्ट में हमारा क्या निकल जाएगा सर, प्रॉफिट निकलेगा। और जो प्रॉफिट निकलेगा, सपोज करो मेरा प्रॉफिट निकला एक लाख रुपए, और भाई तुमने अकाउंटिंग कर ली, एनएसपी वाले से पूछा कि एनएसपी वाले भाई तुमने अकाउंटिंग कर ली, मैनेजर, उसने बोला कर लिया मैंने, प्रॉफिट कितना है, बोला मेरा प्रॉफिट आया है मान लेते हैं फोर्टी थाउजेंड। तो लास्ट में जब इनकम टैक्स भरना होगा ना, तो चालीस हजार और एक लाख में पूरा किस पे टैक्स भर दूंगा, एक लाख चालीस हजार पे टैक्स मैं गवर्नमेंट को दे दूंगा। एक तो ये तरीका हो गया, यानी अकाउंटिंग किसने किया, दोनों ने अपने अलग अलग, इसे बोला जाता है इंडिपेंडेंट ब्रांच। इसे कौन सा ब्रांच बोला जाएगा, यानी भैया वो अपना काम खुद ही कर रहा है, ठीक है ना, इसे क्या बोला जाएगा, इंडिपेंडेंट ब्रांच। तो इंडिपेंडेंट ब्रांच भी हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है।
ठीक है। अब एक होता है कि दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है सर, दूसरे कंडीशन को ध्यान में देना, सेकंड कंडीशन कि भाई तुम्हें सारा सामान हम दे रहे हैं, सब कुछ हम दे रहे हैं, तुम्हें कुछ नहीं करना, बस दिन भर सेल करना है, जो भी सेल आया मेरे पास शाम को हिसाब जाके दे देना। यानी दिन भर बैठे दुकान पे, उसने जो भी काम हुआ भाई पैसे पहुंचा दिया, सारी अकाउंटिंग, यानी ये अपनी सेल्फ वाली अकाउंटिंग तो करेगा ही करेगा, और साथ के साथ अपनी सेल्फ तो करेगा ही करेगा, और साथ के साथ एक अपनी ब्रांच का भी अकाउंटिंग रखेगा। और ये दोनों काम कौन कर रहा है? हेड ऑफिस ही कर रहा है दोनों काम। अब जब दोनों काम हेड ऑफिस कर रहा है तो किसका अपना भी कर रहा है और किसका कर रहा है, ब्रांच का। अब ब्रांच को हर चीज हर पॉइंट के लिए सारा परमिशन लेना पड़ेगा किससे, तो ये पूरे के पूरे तरीके से क्या हो गया, एक तरीके से डिपेंड हो गया। तो इस ब्रांच को क्या बोलेंगे, डिपेंडेंट ब्रांच। तो हमारे सिलेबस में डिपेंडेंट ब्रांच है, इंडिपेंडेंट ब्रांच के क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है ना। हमारे सिलेबस का पार्ट क्या है, डिपेंडेंट ब्रांच। तो अब अगर मैं इसको अगर और एलेबरेट करूं तो सर इनलैंड ब्रांच, जो इनलैंड ब्रांच है वो दो पार्ट में बट गया, किस किस में, एक होगा हमारा कौन सा, डिपेंडेंट ब्रांच, और एक होगा कौन सा, इंडिपेंडेंट ब्रांच। तो आपके सिलेबस में क्या पढ़ाओगे सर, हमें सिलेबस में हम आपको पढ़ाने वाले हैं sir dependent branch, independent branch भी आपके सिलेबस में नहीं है। तो पहले क्लियरिटी हो। कई बार होता है कि सर ब्रांच पढ़ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे ना यूट्यूब वगैरह पे देखता हूँ सेल्फ पढ़ते हैं और वो ब्रांच चैप्टर ढूंढ लेते हैं, ब्रांच पर पता चला फॉरेन ब्रांच करा रहा है, वो पढ़ने लग रहा है फॉरेन ब्रांच, पेपर का पार्ट ही नहीं है। पता चला आपका इंडिपेंडेंट ब्रांच पढ़ रहा है, वो पढ़ने लगा, पेपर का पार्ट ही नहीं है। हमारे पेपर का तो सिर्फ एक हिस्सा है, दैट इज क्या, डिपेंडेंट ब्रांच, ठीक है। <clears throat> अब डिपेंडेंट ब्रांच की खास बात देखते हैं। अब डिपेंडेंट ब्रांच को जब सिखाया गया तो इसके अंदर हमें बताया गया कि आपको इसमें दो मेथड्स करने होंगे। चैप्टर को सीखने के लिए कितने मेथड सीखने होंगे आपको सर, दो मेथड सीखने होंगे। सर कौन कौन से दो मेथड सीखने होंगे? सर दो मेथड सीखने होंगे। एक होता है हमारा debtors system और एक होता है हमारा स्टॉक debtors system, ठीक है ना। एक है debtors system और एक स्टॉक debtors system. लेकिन सर अभी तक एक बात नहीं समझ में आया कि हम इस चैप्टर में सीखेंगे क्या। हमें सिर्फ और सिर्फ ब्रांच का, हमें एग्जामिनर को एक ही चीज निकाल के बताना है कि भैया ब्रांच ने प्रॉफिट कितना कमाया है। हमारा गोल रहेगा ब्रांच का प्रॉफिट निकालना। यानी इन शॉर्ट बोलूं तो भैया ब्रांच का हमें बनाना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट।
कि पी एंड एल कैसे बनेगा। इस पी एंड एल को बनाने के दो तरीके हैं, या तो आपको debtors system से पूछ लेगा वो, या फिर कौन से सिस्टम से पूछ लेगा, स्टॉक डेटर। दोनों में केस में प्रॉफिट सेम ही आएगा, प्रॉफिट क्या रहेगा, सेम। जैसे आप डेप्रीशिएशन चैप्टर की बात करें तो उसके अंदर प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन से कर लो, चाहे आप सिंपल बिना प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन से करो, दोनों केस के अंदर आपका तो मेथड के अंदर डेप्रीशिएशन सेम ही आना है, तो सेम दोनों में सेम आएगा, चाहे ये करो चाहे ये करो। अब इसके अंदर भी दो पार्ट हो जाएगा आपका फर्दर क्लासिफिकेशन। सर इसके अंदर एक हमसे पूछ सकता है कि कॉस्ट प्राइस पे इसको कैसे किया जाए, और एक पूछ सकता है इनवॉइस प्राइस पे। एक पूछा जा सकता है किस पे सर, एक कॉस्ट प्राइस, एक इनवॉइस प्राइस। इनवॉइस प्राइस को आज के बाद शॉर्ट फॉर्म में हम आईपी बोलेंगे, ठीक है ना, आईपी शॉर्ट फॉर्म बोलेंगे। सेम एज इट इज देखा जाए तो जो चीजें यहाँ एप्लीकेबल है एज इट इज सेम आपका यहाँ पे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो पहले सबसे पहले देख लीजिए क्या पढ़ना है हमें ब्रांच में। ब्रांच में हमें पढ़ना है कौन सा ब्रांच, डिपेंडेंट ब्रांच। और डिपेंडेंट ब्रांच के अंदर दो मेथड्स हैं क्वेश्चंस को करने के, एक है debtors system और एक है स्टॉक debtors system. और दोनों में ही एक ही रूल रहेगा, बैलेंस शीट नहीं बनाना, हमें सिर्फ और सिर्फ बनाना है उसका प्रॉफिट एंड लॉस, के साल के ड्यूरेशन में कितना प्रॉफिट कमाया या लॉस हुआ, बस ये निकाल के एग्जामिनर को बताना है। इसको करने के लिए हमें बहुत सारे चीज, छोटे-छोटे अकाउंट्स, छोटे-छोटे कैलकुलेशन, वही सीखना है हमें इस पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर। तो एक चैप्टर हमारा ब्रांच है जिसमें से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा, और वो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा ना, एक ही क्वेश्चन आएगा और सीधा क्वेश्चन वो आएगा आपका अठारह नंबर का, जो सेमेस्टर थ्री, और मैं बात कर रहा हूं जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी का है, एनईपी वाले बच्चों का अठारह नंबर का एक क्वेश्चन आएगा इसमें से, और आपके पेपर में ये क्वेश्चन नंबर आपको चार देखने को मिलेगा, क्वेश्चन पेपर के अंदर क्वेश्चन नंबर चार, और यूनिट भी कौन सा है हमारा, चार है। सर इसके ऑप्शन में क्या आएगा, इस चैप्टर के ऑप्शन में डिपार्टमेंटल चैप्टर पूछा जाता है, जो कि अगला चैप्टर है हमारा डिपार्टमेंटल, ठीक है। तो चलिए सर हम पहले क्या स्टार्ट करेंगे, हम पहले करेंगे debtors system, और डेटर में भी पहले सीखेंगे कॉस्ट वाला, फिर सीखेंगे इनवॉइस वाला, फिर हम स्टार्ट करेंगे स्टॉक debtors system, फिर कॉस्ट वाला और फिर इनवॉइस वाला। जब ये सारा हम कर लेंगे तो इसके बाद हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। इसमें एक कॉन्सेप्ट मार्कअप प्राइस भी होता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी कहता है हमें मार्कअप प्राइस वाला बच्चों से नहीं पूछना, क्योंकि आपके पास तीन से चार महीने होते हैं, तो बहुत डिटेल में नहीं पूछा जाता है आपसे सेमेस्टर वन के अंदर, बहुत डिटेल में बस है कि चैप्टर पूछ लिया और उसी के अकॉर्डिंग बहुत डेप्थ में नहीं जाते हैं। चलिए सर तो हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला कौन सा सीखेंगे बताओ, इतने सारे लिखवाएं, इसमें से कौन सा सीख रहे हैं हम, debtors system. तो पहला हम स्टार्ट करते हैं debtors system.
सर debtor system बनाने के लिए हम कैसे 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 क्या क्या जरूरत होगी? फाइनल अकाउंट में तो आपने बताया ट्रेडिंग बनाओ, प्रॉफिट एंड लॉस बनाओ, डायरेक्ट एक्सपेंस होंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होंगे, और एनपीओ में ऐसे रिसिप्ट होता है, पेमेंट होता है, तो इसमें भी कुछ चीजें होंगी, बिल्कुल होंगी। इसको सीखने के लिए आपको कितने अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे? नंबर वन, एक आपको बनाना पड़ेगा branch account, एक बनाना पड़ेगा सर branch account, और that is branch account in short, वैसे बोलते नहीं है, इन शॉर्ट मैं बोलूं तो ये पी एंड एल है, यानी जहां पे हम अपने खर्चे और इनकम का डिटेल और कुछ एसेट्स का भी डिटेल रख लेते हैं। इसको हेल्प करने के लिए एक अकाउंट बनाना पड़ेगा डेटर्स, क्योंकि debtor system है तो हमें बनाना पड़ेगा एक डेटर अकाउंट। इसके साथ साथ डेटर अकाउंट के साथ एक और न्यू अकाउंट हम इसमें सीखेंगे, that is petty cash expense account. आपने ग्यारहवीं क्लास में थोड़ा बहुत नाम सुना है petty cash expense account. Mainly हम इस टॉपिक के अंदर तीन अकाउंट बनाना सीखेंगे। ये दोनों अकाउंट बन भी सकते हैं और नहीं भी, ये हेल्पिंग अकाउंट हैं इसके। मेन अकाउंट कौन सा है हमारा, दैट इज branch account. तो पहले हम एक बार फॉर्मेट देख लेते हैं कि सर branch account कैसे बनेगा, उसके बाद एक क्वेश्चन देख लेंगे। बहुत सिंपल सा चैप्टर है ये। चलिए फॉर्मेट कैसे रहता है, अकाउंट तो आपको पता ही है, दुनिया का कोई भी अकाउंट है बनाने का फॉर्मेट तो एक ही रहता है, टी शेप अकाउंट फॉलो करते हैं हम हमेशा। चलिए सर ये पहले हम फॉर्मेट कर लेते हैं सेम। चलिए ये है हमारा branch account. Sir branch account यानी particular amount, particular and amount, और ये साइड क्या होगा डेबिट, और ये साइड होगा क्रेडिट। जितने भी नए बच्चे हैं ऑनलाइन में उन सभी नए स्टूडेंट को पीछे से कोई लेना देना नहीं है। सर इक्विपमेंट वाले यूनिट में क्वेश्चन नहीं किया, इक्विपमेंट वाले यूनिट, इक्विपमेंट वाला कौन सा यूनिट है? पीपी प्लांट इक्विपमेंट, उसमें एक रहता है ना आपका बाकी का जो मैंने कल की क्लास ऑर्गेनाइज करना है उसका। चलिए तीन अकाउंट का बोला था, अभी फिलहाल हम दो अकाउंट बनाएंगे, तीसरा अकाउंट बहुत रेयर यूज होता है तो जब यूज होगा तब देखेंगे हम, ठीक है। अभी फिलहाल दो अकाउंट।
ये बना लिया हमने debtor account, debtor account sir particular amount, particular and amount, ठीक है। कौन सा ब्रांच सीख रहे हैं, डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट? डिपेंडेंट ब्रांच सीख रहे हैं, ठीक है। तो डिपेंडेंट ब्रांच में एक बार को जब हम इसमें फॉर्मेट में लिखेंगे तो मैं, और डिपेंडेंट ब्रांच में अकाउंटिंग कौन करेगा एक बार बता सकते हो क्या? अकाउंटिंग कौन करेगा बताओ? हेड ऑफिस करेगा कि ब्रांच तो कर ही नहीं सकता। मान लेते हैं ये हेड ऑफिस है, हेड ऑफिस का अकाउंटेंट है, और इसके साथ साथ एक मान लो ये ब्रांच है, ठीक है, और ब्रांच का मैनेजर है, दोनों मैनेजर आपस में, अब ब्रांच का मैनेजर हमेशा इसको सारी डिटेल भेज दिया करेगा, ठीक है, और पैसे भेजेगा ना, कौन भेजेगा पैसे? ब्रांच वाला जितने पैसे दिन भर में होगा उस पैसे को क्या करेगा, इसको भेज देगा। तो एक प्रोसेस होता है कि देखो जैसे कि मैंने आपसे फीस लिया, तो आप जो फीस है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो जॉब करते हैं तो उसने फीस मुझे ला के दिया, और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि जॉब नहीं करते तो उसने अपनी मम्मी पापा से फीस लिया और फिर मुझे ला के दिया। तो यानी यहाँ पे दोनों में फर्क है। फर्क क्या है, एक अपने डायरेक्ट खुद कमा के दे रहा है और एक कमाया किसी और ने उसके थ्रू आ रहा है। तो जब कभी भी पैसा ऐसा होता है ना कि एक बच्चे ने पहले मम्मी पापा से लिया फिर मेरे पास आया, तो इसको हम रिसीव नहीं बोलते, इसको बोलते हैं रेमिटेंस। इसको बोलते हैं रेमिटेंस। हम अभी सीखेंगे, आगे देखेंगे रेमिटेंस, थोड़ा थोड़ा वर्ड डालते जा रहा हूं, तो उसे क्या बोलेंगे, रेमिटेंस। और अगर आप जॉब कर रहे हो और आपने मुझे पैसे दे दिया तो इसको क्या बोलेंगे, रिसीव कर लिया मैंने फीस, ठीक है। तो दोनों में फर्क है। तो चलिए अब सिंपल सी बात है, हेड ऑफिस अकाउंटिंग कर रहा है तो सबसे पहले इस ब्रांच अकाउंट को as a P and L सोचना है आपने। और सबसे पहले क्या करेगा, जितने भी एसेट्स के ओपनिंग बैलेंस है यहां लिख लेंगे। यानी मैं लिख रहा हूं टू बैलेंस बीडी। बीडी का मतलब क्या होता है, ओपनिंग। लिखना नहीं चाहिए, मैं इसको, चलो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो भी सकता है आपके लिए, तो मैं यहां से इसको हटा के और सिंपल सा वर्ड लिख देता हूं, दैट इज यहाँ पे opening balance. Sir opening balance और क्लोजिंग बैलेंस हमेशा एसेट्स और लाइबिलिटी का होता है, कभी भी किसी खर्चे का ना तो ओपनिंग बैलेंस होता है और ना ही क्लोजिंग बैलेंस। इस बात का आपको ध्यान रखना है हमेशा। अगर मैं बोलूं मेरे सैलरी का क्या है ओपनिंग बैलेंस, कुछ नहीं होता, क्योंकि इट इज अ एक्सपेंस, हमेशा एसेट्स या लाइबिलिटी का होता है। तो सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस में क्या लिखोगे सर, ओपनिंग बैलेंस के अंदर सारे के सारे हम एसेट्स लिख लेंगे जितने हैं। मेनली कौन से एसेट्स होंगे सर, सबसे पहले एक होगा डेटर। मेनली कौन से एसेट्स होंगे सर, एक होगा हमारे पास डेटर।
अंदर की साइड लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद हो सकता है फर्नीचर, इसके बाद एक कैश बैलेंस हो सकता है, एक हो सकता है पेटी कैश, और कोई भी अदर एसेट्स हो सकता है उसको यहीं लिखेंगे, मैं पूरा नहीं लिखना चाहता यहाँ पे। सारे एसेट्स, आपका बैंक हो गया, कैश हो गया, मशीनरी हो गया, बिल्डिंग इक्विपमेंट, कुछ भी हो, सब यहाँ लिख लेंगे। और सर ये किसका अकाउंट कर रहे हैं हम? हेड ऑफिस कर रहा है, ब्रांच का कर रहा है, यानी जो जो ब्रांच के पास पड़ा है उसकी सारी डिटेल लिख लेंगे। समझ में आया? अगर हेड ऑफिस बोलता है कि मेरे पास एक बिल्डिंग है तो उसको लिखेंगे क्या? नहीं, जो ब्रांच के पास है वो डिटेल करेंगे। हेड ऑफिस मेरे पास एक बिल्डिंग है वो तो अपने अकाउंटिंग में करेगा वो। चलिए अब इसके बाद हम्म, कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो कि हम ब्रांच को लिबर्टी दे देते हैं कि भैया तुम खर्च कर लेना, और कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो कि ब्रांच को बोलते हैं भाई तेरे को खर्च नहीं करना, मैं ही पेमेंट करूंगा। जैसे एम्प्लॉय की सैलरी, अब मैं अगर इसको बोलूं चल तेरी सैलरी कितनी है, बीस हजार, आज दिन भर सेल कर ली और अपनी सैलरी काट के मुझे दे दियो। एक ये होगा भाई तेरी सैलरी वो तो मैं दूंगा ना, जितनी सेल है वो मुझे दे तू। तो एक हो सकता है जो खर्चा है वो हेड ऑफिस ही इसको दे, और एक ऐसा हो सकता है कि ब्रांच खुद ही उस खर्चे को वहां से कट कर ले। एग्जाम्पल समझना, जैसे अब इसको एक डिस्पोजल प्लेट की जरूरत पड़ी, आज दिन भर का सेल इसका दस हजार रुपए है, दिन भर का सेल कितना है, दस हजार है। दस हजार के सेल में इसको एक डिस्पोजल प्लेट की जरूरत पड़ी, दैट इज कॉस्ट एक सौ रुपए का एक डिस्पोजल प्लेट है, क्योंकि दुकानदारी में तो अब भाई स्टील वाले प्लेट वगैरह तो सिस्टम खत्म ही हो गया, सब किस पे देते हैं, टिक्की के लोग डिस्पोजल पे दिया भाई खाओ, तो डिस्पोजल प्लेट की जरूरत पड़ी। अब इसे पता है कि मैं हेड ऑफिस जाऊंगा, इतने तो कस्टमर बहुत सारे रिटर्न हो जाएंगे। इस ब्रांच के एनएसपी के साइड में ही एक दुकान है, दैट इज वो डिस्पोजल प्लेट बेचता है। इसने फटाफट फोन किया हेड ऑफिस को, भैया प्लेट खत्म हो गई भिजवा दो। उसने बोला भाई मैं तो टाइम लगेगा यहाँ पे। उसने बोला एक काम करो तुम वहां से खरीद लो। उसने खरीद लिया सौ रुपए का। अब बताओ सौ रुपए का खरीद लिया तो इसके पास बचे कितने? ना ये निन्यानवे सौ रुपए इसको भेज देगा। किसको भेज देगा निन्यानवे सौ रुपए? क्योंकि उसके पास निन्यानवे सौ है, या फिर पूरे दस हजार भेजेगा, निन्यानवे सौ भेजेगा। तो ये जो सौ रुपए ये भी खर्चा है। ये कौन सा खर्चा है, किसने किया? ये ब्रांच ने खुद किए हैं। समझना बात को। अब सैलरी की बारी आई, बोला भैया मेरी सैलरी भी दे दो। तो हेड ऑफिस ने क्या करा, तू मेरे पास आ जा, मैं तेरे को सैलरी दे देता हूं, आ जा। अब ये भी खर्चा ब्रांच के लिए है और वो भी खर्चा ब्रांच के लिए था। फर्क यह है कि सैलरी जब देना हुआ तो मैंने इसको बुला लिया और फिर मैंने इसको सैलरी दिया है। तो ये पेमेंट किसने किया है? हेड ऑफिस ने किया। तो अब खर्चे दो हो जाते हैं, एक खर्चा जो ब्रांच खुद कर रहा है और एक खर्चा दो हेड ऑफिस कर रहा है। तो यहां पे सारे खर्चे वो होंगे जो कि एक्सपेंस पेड बाय हेड ऑफिस, खुद करेगा वो नहीं होगा। कौन सा आएगा यहाँ पे? जो खर्चा हेड ऑफिस पेड करेगा। क्वेश्चन में क्लियरली बोला होगा सैलरी हेड ऑफिस ने दिया तो यहाँ लिख देंगे। क्वेश्चन ने कहा होगा कि रेंट जो है ब्रांच ने खुद दिए हैं तो हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे। तो जो जो खर्चे, अब खर्चे कुछ भी हो सकते हैं, मैं एग्जांपल के लिए मान लेता हूँ सैलरी, पेटी एक्सपेंस, मैं मान लेता हूँ रेंट, तीन ही खर्चे ले लेता हूँ, बाकी तो सारे खर्चे आपको क्वेश्चंस के ऊपर डिपेंड करेगा, बस आपको ओवरव्यू दे रहा हूं मैं। और इस टोटल को यहाँ लिख देंगे। आप बाहर भी डायरेक्टली लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि अंदर ही लिखना है, डायरेक्टली आप बाहर भी लिख सकते हो। तो देखो हमारे जितने एसेट्स थे और सारे खर्चे आ गए। मैंने कहा ब्रांच अकाउंट एक पी एंड एल होता है, तो पी एंड एल का इनकम किधर जाता है हमेशा? बाय साइड में। अब इसके पास इनकम जो बाय साइड में आएगा वो इनकम लिखेगा। अब इनकम क्या होगा, जैसे इस वाले मेरे वाले एग्जांपल में बताओ इसके पास कितने पैसे आए सेल के, 9,900, तो इसे कितना लिखना चाहिए यहाँ पे 9,900। सिर्फ इसलिए अगर ये 9,900 सेल यहाँ लिख रहा है और अगर वो 100 रुपए इधर भी लिख देता तो दो बार हो जाते ना खर्चे, तो उसके पास कितना दिखता, 9,800 दिखता। समझ रहे हो बात को? तो इसलिए कहा गया कि अगर ब्रांच ने पेमेंट कर दिया तो आप तो 9900 लोगे, तो 100 यहां मत दिखाना। सिर्फ ये रीजन है जिसकी वजह से बोला गया कि ब्रांच के खर्चे को इधर मत दिखाना, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, डबलिंग हो जाएगा उस सिचुएशन। ठीक है, अब यहां पे देखा जाए सर 9900, अब जो यहां पे पैसे मुझे देगा ना, थोड़ा सा और एग्जांपल को एलेबोरेट करते हैं। सर जो ब्रांच है ना, ब्रांच जो हमें पेमेंट करेगा कैसे करेगा, ब्रांच की दिन भर की कमाई पता है कैसे होगा, एक तो कैश में बेचेगा नगद, और कई बार ब्रांच उधार भी बेचता है, एक क्रेडिट में बेचेगा, और ऐसा भी हो सकता है कि ब्रांच ने कुछ स्क्रैप बेच दिया, कुछ भी बेच दिया। ठीक है, दो जगह से पैसे। अब कैश वाला पैसा तो मिल जाएगा, क्रेडिट में जो बेचा है उसका पैसा आज नहीं मिलेगा, बाद में मिलेगा। अगर जो सामान मैं उधार बेच रहा हूं और अभी पैसे मिल जाए तो उधार किस बात का हुआ वो, तो बाद में मिलेगा। तो हमारे पास पैसे आने के दो सोर्सेस होंगे मेनली। दो सोर्सेस कौन से, एक होगा मेरा कैश सेल्स और एक होगा कलेक्शन फ्रॉम डेटर, डेटर से जो पैसा मिलेगा, क्योंकि आज तो उधार बेच दिया लेकिन कल तो देगा। अब आज मेरे पास मानता हूं कि मेरे पास सिर्फ कैश सेल्स आ रहा है, लेकिन कल से क्या होगा, कैश सेल्स भी आएगा और क्रेडिट कलेक्शन फ्रॉम डेटर। अब ये पैसा रिसीव कौन करेगा, सबसे पहले ये मैनेजर रिसीव करेगा। तो कस्टमर से इसने रिसीव करा, उसके बाद इकट्ठा करके उसने मुझे भेज दिया है, तो इसको अब रिसीव नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे रेमिटेंस। इसको क्या बोलेंगे, रेमिटेंस। तो बाय साइड में आ जाएगा remittance, double T A N C E, remittance. Sir remittance के अंदर दो चीजें के पैसे आ सकते हैं, एक तो आ सकता है किसका, कैश सेल्स, और एक कौन सा आ सकता है, कलेक्शन फ्रॉम डेटर, ये रेमिटेंस, ये क्या हो गया एक तरीके से जो हम पी एंड एल में सेल बोलते थे वो सेल का ही पार्ट हो। अब जितने भी हमारे पास एसेट्स हैं, इस एसेट्स का ओपनिंग के बाद हमें क्लोजिंग लिखना है यहाँ बैलेंस, ठीक है ना। <clears throat> तो बाय साइड में closing balance, closing balance, sir closing balance में क्या क्या लिखेंगे? क्लोजिंग बैलेंस की अगर बात करें तो क्या लिखोगे सर? अब जितने एसेट्स हैं यानी हमें डेटर का क्लोजिंग बैलेंस निकलेगा। सर डेटर का क्लोजिंग बैलेंस क्वेश्चन दे देगा, नहीं देगा तो हम निकाल लेंगे, किससे? डेटर अकाउंट से, ठीक है। इसके बाद सर फर्नीचर का हो सकता है, फर्नीचर का क्लोजिंग बैलेंस कितना निकलेगा, जो शुरू में था ठीक है, बाकी डेप्रीशिएशन लगा के निकल जाएगा। इसके बाद क्या होगा, कैश का क्लोजिंग बैलेंस कितना कैश बच गया। इसके बाद क्या होगा, पेटी कैश का अगर दे रखा है तो ठीक, नहीं दे रखा कोई बात नहीं। पेटी कैश पे हमें अलग से एक थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा जब आगे आएगा लेक्चर। अब यहाँ तक सबको क्लियर है। अब हमारे कई बार क्या होता है कि हमने ब्रांच को सामान भेजा और वो सामान डिफेक्टिव हो गया, ठीक है। ब्रांच को हमने सामान, सबसे पहले तो हम ब्रांच को क्या करेंगे, जैसे कि मान ले टिक्की वाले का एग्जांपल लिया तो मैं आलू भेजूँगा और भी तेल भेजूँगा, दही भेजूँगा और जो भी चीज यूज होता है सब भेजूँगा। तो कौन भेज रहा है इसको? हेड ऑफिस भेजेगा। किसको भेजेगा? ब्रांच को भेजेगा। तो भाई ये तो एक तरीके से पी एंड एल की बात करें तो वो परचेज हो गया ब्रांच के लिए। तो ब्रांच के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा, कस्टमर से पैसा आया सेल, और जो हेड ऑफिस ने भेजा परचेज। तो जो हम भेजेंगे, क्योंकि ये हेड ऑफिस कर रहा है तो यहाँ पे वर्ड लिखेंगे हम गुड्स सेंट। अब गुड्स सेंट क्यों बोल रहा है? क्योंकि बना ये रहा है, भेजेगा किसको और अकाउंटिंग किसकी कर रहा है, ब्रांच की। तो मैं ब्रांच में अकाउंट में लिखूँगा कि भैया मैंने इतने का सामान उसको भेज दिया। दैट इज कॉल्ड, जैसा कि परचेज लिखते थे। ज्यादातर बच्चों को कई बार मैंने देखा है सर आ, कि गुड सेंट क्यों लिख रहे हो? गुड सेंट का मतलब क्योंकि ये डिपेंडेंट ब्रांच है इसलिए। अगर यही इंडिपेंडेंट ब्रांच होता तो यहाँ पे वो वर्ड लिखता परचेज, क्योंकि वो खुद ही खरीद लेता। समझ रहे हो बात को, वो खुद ही खरीद लेता। इसके बाद चलिए आगे देखते हैं सर। अब जब हमारे पास ये परचेज खर्चा है तो कई बार ऐसा होता है जब हम सामान उसको भेजते हैं ना तो वो सामान रिटर्न आ जाता है। तो ब्रांच ने किसको रिटर्न कर दिया? मुझे रिटर्न कर दिया। तो यहाँ पे अगर कोई भी पॉइंट रिटर्न हुआ है तो इधर आ जाएगा बाय गुड्स रिटर्न।
एचओ को। सर रिटर्न दो तरीके के हो सकते हैं, ग्राहक भी रिटर्न कर सकता है, मैंने सामान बेचा, ब्रांच ने सामान बेचा और उसने रिटर्न कर दिया तो वो हो गया सेल्स रिटर्न। और एक हेड ऑफिस ने सामान भेजा और ब्रांच ने रिटर्न कर दिया तो कौन सा रिटर्न हो गया, ब्रांच रिटर्न हो गया। तो यहाँ पे सेल्स रिटर्न नहीं आएगा, जो ब्रांच रिटर्न करेगा, इस बात को आपको ध्यान रखना। तो यहाँ पे ब्रांच रिटर्न आ गया। और क्या हो सकता है सर, कई बार स्टॉक हमारा यहाँ खराब हो सकता है, जैसे ब्रांच रिटर्न की जगह हम गुड्स रिटर्न ही लिखेंगे, जो कस्टमर रिटर्न करेगा वो डेटर में जाएगा, कस्टमर का रिटर्न यहाँ नहीं आएगा। कस्टमर का रिटर्न एक केस में आएगा, हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तभी लिखेंगे। अभी पहले सिंपल सिंपल फॉर्मेट कर लेते हैं, एक आध क्वेश्चन कर ले, थोड़ा सा फैमिलियर हो जाए इस चैप्टर के साथ, फिर हम आगे के एडजस्टमेंट देखेंगे। तो सबसे पहले गुड्स रिटर्न जो किया गया वो कर दिया हमने। इसके बाद कई बार गुड्स हमारे खराब भी हो जाते हैं, जिसको बोला जाता है स्पॉइलेज या फिर प्लीफ्रेज। कई बार गुड्स हमारे चोरी भी हो जाते हैं। तो एनी काइंड हमारा गुड्स जब नुकसान होगा, चाहे आपका नॉर्मल हो या एबनॉर्मल हो, तो यहाँ पे दो तरीके से हमारे गुड्स डिस्ट्रॉयड हो सकते हैं। बाय गुड्स दो तरीके से गुड्स का लॉस हो सकता है, ठीक है। नंबर वन सर, एक नॉर्मल लॉस हो सकता है, अभी कॉस्ट वाले में इसका रोल नहीं है, जब आईपी वाले करेंगे तो इसका रोल आएगा। एक हो सकता है एबनॉर्मल, अभी सिर्फ मैं लिख रहा हूं, बाकी बाद में हम इसको पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे कि, कि है क्या ये। सेम सारे एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस इधर। अब बताओ अगर लाइबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस हुआ तो इधर लिख देना और क्लोजिंग इधर लिख देना, बाकी होगा नहीं, सिर्फ एक क्वेश्चन आपकी किताब में जिसमें दे रखा है। ये तो बन गया हमारा कौन सा अकाउंट, डेटर। कितना आसान है, sorry branch account. Branch account देखो कितना आसान है, सारे एसेट्स लिख दो डेबिट में, गुड्स सेंट को लिख दो और सारे खर्चे लिख दो, लेकिन खर्चे कौन से वाले लिखने हैं, जो हेड ऑफिस ने किए हैं। बाय साइड में रेमिटेंस लिख दो, जो डेटर से पैसा आया है और जो सेल से पैसा आया है, कोई गुड्स रिटर्न है तो इधर लिखो, सारे एसेट्स का क्लोजिंग बैलेंस निकलो और इसके करने के बाद हमें यहाँ पे मिल जाएगा नेट प्रॉफिट, जो हमारा मोटिव था। जब हम टोटल करेंगे, टोटल करने के बाद बैलेंसिंग फिगर आएगा तो इस साइड क्या आ जाएगा हमारा नेट प्रॉफिट। समझे, ये क्या आ गया हमारा नेट प्रॉफिट। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक क्लियर है। अब हम आगे चलते हैं सर डेटर अकाउंट में। किसमें चलेंगे हम, पहले ये वाला अकाउंट क्लियर है, अब debtor account. Sir debtor account बनाने का क्या ऑब्जेक्टिव है, कब कब डेटर, अभी पता चल जाएगा आपको डेटर अकाउंट कब बनाना है। डेटर हमारा एक तरीके से क्या होता है सर, एसेट्स होता है बिजनेस के लिए, तो ये डेबिट से प्लस होगा और क्रेडिट से माइनस होगा। तो सबसे पहले अगर एसेट्स है तो इसका बैलेंस बीडी होगा, यानी ओपनिंग बैलेंस, और बैलेंस बाय साइड में आ जाएगा CD, ठीक है, ये हो गया डेटर। अब डेटर बढ़ने का सिर्फ एक रीजन है, जितना उधार माल बेचोगे वो बढ़ेगा। तो टू साइड में बढ़ने का अगर रीजन लिखूं मैं तो टू साइड में क्या आएगा, क्रेडिट सेल्स। एक और रीजन है जब हमारा बिल डिसऑनर हो जाता है, तो बी, बी आर क्या होता है हमारा, मैं उसको बाद में इनकॉर्पोरेट करूंगा जब बी आर डिसऑनर का आएगा। जैसे हम बी आर क्या होता है, अगर डेटर से हमने कोई गारंटी ले लिया तो वो क्या बन जाता है, बी आर बन जाता है। लेकिन अगर वो डिसऑनर हो जाता है तो वापस से डेटर बन जाता है, उसको हम बाद में देख लेंगे। अब घटने के बहुत सारे रीजन है। अगर हमने पैसे ले लिए उससे तो भी घट जाएगा, अगर कस्टमर ने रिटर्न कर दिया तो भी डेटर घट जाएगा, अगर हमने कोई डिस्काउंट दे दिया सर तो भी डेटर घट जाएगा, अगर हमारा बैड डेट्स हो गया तो भी हमारा डेटर, अगर हमने बी आर दे दिया तो भी हमारा डेटर घट जाएगा। इतने सारे रीजन हैं घटने के। एक वर्ड है जो कि अक्सर स्टूडेंट गलत कर देता है, क्या sir? Provision for doubtful debts. हमने जितने भी क्वेश्चंस किए हैं ना अभी तक इलेवेंथ में ट्वेल्थ में, हर बार प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स को हम डेटर से माइनस कर देते हैं, लेकिन एक्चुअल ऐसा होता नहीं है रियल लाइफ में, वो लाइबिलिटी होता है। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट से कभी डेटर माइनस हो ही नहीं सकता। मान लेते हैं मेरा आज मैंने उधार माल दे रखा है एक लाख का, प्रोविजन का मतलब क्या है, अगर मैंने एक लाख रुपए का उधार माल दिया है, मुझे अंदाजा है कि इसमें से पांच परसेंट डूब जाएगा, डूबा तो नहीं है ना, तो अंदाजा कैसे माइनस कर सकते हो एक्चुअल में से, वो तो सही नहीं है। इसलिए वो एक मेथड होता है कि चलो बच्चों को आराम से समझ में आ जाएगा इसलिए कर देते हैं। जैसे जैसे आगे बढ़ोगे तो एक्चुअल समझ में आएगा भैया डेटर से तो ये एक्चुअल में माइनस होता ही नहीं है, इसको तो सेपरेट जगह पे रखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल वो जाता है हमारा शॉर्ट टर्म प्रोविजन में, प्रोविजन का पार्ट होता है। जब हम सेकंड सेमेस्टर में आओगे ना कॉर्पोरेट अकाउंट में, तो वहां पे क्लियरिटी मिलती है हमें इस बात की। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स अगर क्वेश्चन में दे रखा हो तो क्या हम डेटर अकाउंट के बाय साइड में लिखेंगे? जवाब नहीं लिखेंगे। तो इसके लिए मैं नोट भी डाल देता हूं सर। नोट क्या, note provision for doubtful debt debt not record. दोनों साइड बैलेंस नहीं मैच होगा, दोनों साइड, अ, सेम ही रहेगा आपका। अभी मैं क्वेश्चन करूंगा तब पता चलेगा। Provision for doubtful debts not record in डेटर अकाउंट, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना जो मैंने नोट लिखा। ये फॉर्मेट समझ में आया? एक बार फॉर्मेट को गो थ्रू करें, क्या है सर ये फॉर्मेट? अगर मैं फॉर्मेट की बात करूं तो वेरी सिंपल फॉर्मेट में क्या है सर, एक branch account है। Branch account also like a P and L, P and L बोलना मत इसे, सारे एसेट्स लिख लेंगे जितने भी दे रखा हो। यहाँ पे गुड सेंट आ जाएगा, गुड सेंट का मतलब जो हेड ऑफिस ने भेजा है। यहाँ सारे खर्चे आएंगे, लेकिन वही खर्चे आएंगे जो कि हेड ऑफिस देने के लिए प्रॉमिस कर रहा है। और इस साइड में आ जाएगा जो पैसा मिलेगा। पैसा मिलेगा किससे मिलेगा सर? जो भी पैसा मिलेगा रेमिटेंस से। रेमिटेंस से दो जगह से पैसा आ सकता है, कैश सेल्स और कलेक्शन फ्रॉम डेटर। अगर कहीं और से भी पैसा आ रहा है ना, सपोज करो ब्रांच ने क्या करा, एक अपना फर्नीचर भेज दिया और पैसा आ गया, तो वो भी यहाँ पे आ जाएगा आपका। रेमिटेंस का मतलब है टोटल पैसा कितना आया। अगर कोई गुड्स रिटर्न हो जाएगा तो यहाँ आ जाएगा, लेकिन कस्टमर रिटर्न करेगा तो इसमें जाएगा, और अगर ब्रांच रिटर्न करेगा तो इसमें आएगा। एक काम ये भी हो सकता है ना, मान लो कई बार पता है क्या होता है, जैसे आपको देखोगे आजियो का, आजियो का तो शोरूम नहीं है, वो ऑनलाइन है, रिलायंस ट्रेंड के नाम से शोरूम क्या होता है इसका मिल जाएगा आपको, या टाटा ट्रेंड मिल जाएगा, बहुत सारे ऐसे शोरूम मिल जाएगा। या फिर आप आ, तो वहां पे आप जब कभी भी कोई क्लॉथ वगैरह खरीदोगे ना तो आपको पसंद नहीं आएगा, तो वो कहेगा कि जरूरी नहीं आप यहीं वापस करो, कहीं भी वापसी कर सकते हो, ये फैसिलिटी मिलता है। मतलब मैंने सामान इस दुकान से खरीदा और यही शोरूम मेरी दुकान के पास भी है, मेरे घर के पास भी है या ऑफिस के पास है, तो मैं वहां पे भी जाके उसको रिटर्न कर सकता हूं, ये फैसिलिटी दिया जाता है। तो कई बार कस्टमर को मान लेते हैं कि मैंने एक गुलाब जामुन का डब्बा बेचा, बिट्टू टिक्की वाला आजकल गुलाब जामुन भी बेच रहा है, तो एक मैंने गुलाब जामुन का क्या करा, डब्बा बेच दिया। अब भाई उसके ऊपर एक्सपायरी डेट, उसने एनएसपी से खरीद तो लिया, ऑफिस एनएसपी में था, एनएसपी में उतरा, बोला चल यार घर लेके चलता हूँ, एक्सपायरी डेट, रहता रानीबाग में। अब रानीबाग में गया और उसने रानीबाग को बोला भैया मैंने तुम्हारे इस ब्रांच से खरीदा, देखो एक्सपायरी डेट है। अब उसने चेंज कर दिया या उसने वापसी ले लिया। तो अब कस्टमर देखो दो रिटर्न कर सकता है, या तो कस्टमर डायरेक्ट रिटर्न किसको कर सकता है या किसको कर सकता है। अगर कस्टमर ने डायरेक्ट रिटर्न हेड ऑफिस को किया तो यहां पे आएगा सेल्स रिटर्न, क्योंकि एक तरीके से इसके पास से रिटर्न इसके पास आता और ये वापस किसे देता, मुझे ही देता ना। तो एक बार एक डायरेक्ट आ गया तो भाई अगर वो हेड ऑफिस को रिटर्न करता तो मैं लिखता ही ना, तो डायरेक्ट आ जाएगा। यानी direct return to head office अगर सेल्स रिटर्न होगा, मैं लिख देता हूं, अगर डायरेक्ट रिटर्न टू एचओ, अगर हेड ऑफिस को डायरेक्ट रिटर्न किया गया तो तो यहां पे आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। ये आगे एक, एक क्वेश्चन दे रखा है उसमें कर लेंगे, बाकी यहां पे सेल्स रिटर्न आ जाएगा। ओपनिंग बैलेंस डेटर का क्लोजिंग डेटर, यहां पे बैलेंस टोटल आएगा, इधर आएगा तो क्या आ जाएगा हमारा प्रॉफिट, और इधर आएगा तो क्या आ जाएगा हमारा लॉस। और प्रॉफिट को कई बार हम किस नाम से जानते हैं पता है, सरप्लस, और लॉस को डेफिसिट। और ये नॉर्मल लॉस एबनॉर्मल लॉस अभी नहीं, अगली क्लास का एजेंडा रहेगा हमारा, ठीक है।